यस, Lenovo Ideapad 3 आ गया है दो साल की वारंटी के साथ एंड अमेजिंग प्राइस। बट उससे पहले अनबॉक्सिंग। तो ये रहा तुम्हारा चार्जर। अब यार ये काफी मोटा चार्जर है एंड इसमें टाइप सी भी नहीं आता। भाई गोल पिन बंद कर दो यार। फिर उसके साथ तुम्हें यहाँ पे कुछ मैनुअल्स मिल जाएंगी एंड वही थर्माकोल की पैकिंग में आने वाला तुम्हारा laptop. तो ये रहा तुम्हारा बहुत ही सुंदर laptop. बट स्पेक्स पहले तो यार ये तुम्हारा Ryzen 5 5500U के साथ आता है, छह कोर और बारह थ्रेड, आठ जीबी की D D R four RAM है, पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी है और साथ ही में AMD Radeon का ग्राफिक्स। एंड उसके बाद बारी आती है हमारे स्पॉन्सर की। तो, तो यार ये laptop प्रोवाइड करवाया हमें फ्यूचर आईटी जोन वालों, जिनके दिल्ली एनसीआर में बहुत सारे शोरूम्स अवेलेबल हैं। एंड मजे की बात यह है कि यहाँ पे तुम्हें ईएमआई भी देखने को मिल जाएगी और नंबर नीचे दे रखा है तो वहां पर तुम जाके जरूर बात करना। तो यार अब इस laptop को उठाते ही तुम्हें एक प्रीमियम फिनिश मिलेगी सिल्वर कलर की, काफी अच्छी है, बहुत ही सेटल ब्रांडिंग है लेनोवो की। यहाँ पर छोटी सी ब्रांडिंग और अंदर की तरफ भी एक छोटी सी लेनोवो की ब्रांडिंग है। अगर बात करें पीछे की तो यार यहाँ पे तुम्हें दो राइजर्स मिल जाएंगे, साइड में दो स्पीकर ग्रिल हैं और बीच में बहुत बड़ा हीटिंग वेंट। तो हाँ, बिल्ड क्वालिटी प्लास्टिक है but hinge is quite stable. In fact almost 180 degree तुम इसे बोल सकते हो, जो कि एक अच्छी बात है। भाई दो साल की on site warranty by default आती है इसमें, तो I guess company को भरोसा है कि मॉडल स्टडी है, वरना दो साल की कौन देता है बाय डिफॉल्ट। चलो अच्छी बात है, हमें तो मिल ही रही है ना, और वो भी ऑन साइट है, भूलना मत। भाई मेरा laptop फिर से खराब हो गया। भाई ये तो Lenovo IdeaPad है ना, इसमें तो दो साल की वारंटी आती है। अभी जाता हूं सर्विस सेंटर, जाने की भी जरूरत नहीं है, दो साल की ऑन साइट वारंटी और तेरे घर पर आ जाएंगे वो ठीक करने के लिए। सही है। अब अगर तुमने इसको खोल ही लिया है तो कीबोर्ड पर नजर पड़ेगी और कीबोर्ड काफी अच्छा है, प्रीमियम दिखता है, typing experience was good. White backlit keyboard के साथ आता है जिसमें दो लेवल ऑफ ब्राइटनेस है। उसके अलावा यहाँ पे फिंगरप्रिंट रीडर नहीं है तो वो एक इशू है। यस, बट ट्रैक पैड थोड़ा सा छोटा है, बड़ा करना चाहिए था, यहाँ पे मैं डिसअपॉइंटेड हूँ, बट काम कर देगा। उसके अलावा यहाँ पर तुम्हें एक डेडिकेटेड नम पैड भी मिल रहा है, तो एक होलिस्टिक एक्सपीरियंस तुम्हें यहाँ पे मिल जाएगा। फिर सबसे बड़ी चीज laptop की है उसका डिस्प्ले, और सबसे महंगी चीज भी बोल सकते हो एक तरीके से तुम इसे। 15.6 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले है, कौन सा पैनल पता नहीं। फिर ब्राइटनेस इसकी 250 निट्स है एंड साथ में 45% N T S C, anti glare screen है तो काम ठीक ठीक कर देगा। बट मजे की बात पोर्ट्स में, तो बात करें इसके पोर्ट्स की तो लेफ्ट हैंड साइड पे तुम्हें एक पावर सॉकेट मिल जाएगा, एक यूएसबी 3 है, एक HDMI type C और headphone jack. Right hand side पे जाओगे तो तुम्हें एक यूएसबी 2 मिल जाएगा और एसडी कार्ड रीडर। अब तुम इस laptop को यार ले ही रहे हो तो पोर्टेबिलिटी बता देता हूं, दो उंगलियों पे उठा सकते हो। 1.65 केजी का वेट, हल्का है, बढ़िया है। एंड हाँ, लिटरली बूट टाइम 7-8 सेकंड का ही है। अब बात करें इसके कैमरा की तो भाई 720p का ये कैमरा है एंड प्राइवेसी शटर तुम्हें यहाँ पे मिलता है। एक बार क्वालिटी देखो। तो यार कुछ ऐसी साउंड क्वालिटी और कुछ ऐसी वीडियो क्वालिटी मिलेगी जब भी तुम इससे वीडियो कॉलिंग करोगे। फिर इसकी 512 जीबी की एसएसडी तक को हमने टेस्ट करा एंड रीड स्पीड निकल कर आई 3033 एंड राइट स्पीड निकल कर आई 1665।
ओल्ड ज़िंदगी।
भाई तुझसे वो फाइल मांगी थी ना, दे दे अब। एक minute.
12 seconds later. One hour later. Two hours later.
Ideapad ज़िंदगी।
भाई तुझसे वो फाइल मांगी थी ना, दे दे अब। एक मिनट। बता, ये वाली चाहिए या ये वाली चाहिए?
कृपया laptop सही एसएसडी वाला ही लें।
और इसकी बैटरी भी 45 वॉट आवर की है एंड कंपनी क्लेम करती है कि 7 से 8 घंटे का बैकअप दे देगी। इतना हमें नहीं मिला, 5 से 6 घंटे तुम मान सकते हो, ठीक है, और ज्यादा लगाओगे तो 4 घंटे में भी नहीं पड़ सकती है। बट अच्छी बात यह है यहाँ पे तुम्हें एक रैपिड चार्ज मिल रहा है, यानी कि 80% इन जस्ट 1 आवर। तो जो भी फ्लॉ है वो सारे ओवरकम ये चीज कर देती है। अब ऑडियो में तुम्हें यहाँ पे दो बाय दो वाट के स्पीकर मिलते हैं and sound is quite nice. अब बात करते हैं इसमें आने वाली परफॉर्मेंस के बारे में। Ryzen 5 5500U क्या कमाल करता है। सिनेबेंच सिंगल कोर में बात करें तो 1122 है और मल्टी कोर में 6614 है। ब्लेंडर के मॉन्स्टर में है 48, जंक शॉप में 1 और क्लासरूम में 21 सैंपल्स पर मिनट। पीसी मार्क 10 में 4910 स्कोर आ रहा है। एप्लीकेशंस की बात करें तो कोडिंग, स्टॉक मार्केट, तुम्हें मतलब सारे के सारे काम तुम इस पे कर पाओगे, दिक्कत कहीं नहीं आएगी। बट मजा इसमें आने वाले वाईफाई में है। देखो ओए ये laptop देख, इसमें वाईफाई 6 तो है ही नहीं। क्या तेरे घर में वाईफाई 6 राउटर है? नहीं। क्या तुझे डेढ़ सौ एमबीपीएस से ज्यादा की स्पीड की नीड है? डेढ़ सौ भाई पचास साठ ही बहुत है अपने लिए तो। तो टेंशन ना ले और इसको ले ले। बट वीडियो एडिटिंग में थोड़ा सा लैग ये कर रहा है। हमने एक फोर की क्लिप को सेवन ट्वेंटी पी में रेंडर करा और रिजल्ट तुम्हारे सामने है। तो यार एक बात तो सिंपल है, काम तो इस पे काफी सारा कर सकते हो, बट जाना नहीं, अभी टेस्ट बचे हैं यार। इसमें AMD Radeon का ग्राफिक्स आता है तो क्या गेम बिल्कुल भी चलते नहीं है? The answer is no. चलते हैं, एक बार GTA देखो और खुद एनालाइज करो। अब अगर इसमें आने वाली gaming परफॉर्मेंस से तुम्हारा मन भर गया है, क्योंकि gaming laptop तो नहीं है, बट उसके बाद जो सॉफ्टवेयर आ रहे हैं वो बहुत ही बढ़िया है। सबसे पहले एक महीने का एंटीवायरस, ज्यादा कुछ खास नहीं बट मिल रहा है तो बताऊंगा। उसके बाद एक महीने का एक्सबॉक्स गेम पास भी फ्री है, तो वो भी एक बढ़िया बात है। उसके बाद छह महीने का स्पॉटिफाई का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन, तो वो भी एक बढ़िया बात है। और उसके बाद ms office भी मिल रहा है लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ, तो एक और बढ़िया बात है। ये भी खत्म नहीं हुआ तो विंडोज 11 भी आती है इसमें, तो और भी बढ़िया बात है। मतलब ओवरऑल सॉफ्टवेयर का सारा पैकेज इसने तुम्हें करा के दिया है। अब इसको ले या नहीं ले, भाई प्राइस तो सुपर है। अमेजन पे फिलहाल 46,000 का ही मिल रहा है एंड स्टेलर डील है। उसके अलावा तुम ऑफलाइन भी ट्राई कर सकते हो। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।